हेलो दोस्तों तो मैं आपका रोहित नेगी रामपुर शहर का रहने वाला हूँ, डिस्ट्रिक्ट किन्नौर, हिमाचल प्रदेश, शिमला। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जैसे आप हमारी हिमाचल सरकार को देख रहे हैं, जिस जिस तरह से उन्होंने जो है बच्चों के शिक्षा के नाम पर बच्चों के साथ जो खेल खेला जा रहा है, उनका जो है पूरी तरह से भविष्य बर्बाद किया जा रहा है। तो आप लोग सब गवाह है, आपके माँ बाप गवाह है, सरकार गवाह है, खुद एक स्टूडेंट गवाह है। जिस तरह से मैं एक आईटीआई का छात्र हूँ, मेरा जो है आईटीआई में मोटर मैकेनिक ट्रेड है, हमारा जो डिप्लोमे के हिसाब से जो ईयर होता है वो दो ईयर का होता है और हमारा जो है वो पेपर अगस्त में शुरू हो जाते हैं और सितंबर में जो ख़त्म हो जाता है। जबकि इस लॉकडाउन की वजह से अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर दिसंबर का पूरा महीना ख़त्म होने वाला है, अभी तक ना हमारा कोई पेपर अभी ख़त्म नहीं हुआ है हमारा। दिसंबर को हमारे को आठ तारीख को यहाँ बुलाया गया है पेपर देने, तो आज यहाँ पर हमारा आठ तारीख से लेकर जो है पूरा तीस तारीख हो गया है, अभी तक मेरा पूरा पेपर नहीं हुआ है। ना सरकार की ओर से कोई डे शीट आया है। सरकार जो है बच्चों को जो है पूरा भविष्य बर्बाद कर दिया है। इतना शिमला में रहना आपको पता है कितना खर्चा है, सरकार जो इतना महँगाई कर दिया है अपनी जयराम सरकार बोले चाहे मोदी सरकार बोले, बीजेपी बोले चाहे कोई भी सरकार बोले, इतना महँगाई हो गया है। और ऊपर से पढ़ाई के नाम पर हमारे को यहाँ बुलाया गया है, यहाँ हम हमारे को हॉस्टल में रहने का व्यवस्था किया गया है। प्रतिदिन हमारा सौ रुपये के हिसाब से यहाँ जुड़ रहा है। इतना खर्चा हम कहाँ से करें? पढ़ाई के नाम पर हमारे को पेपर देना यहाँ पर कब का बुलाया गया, अभी तक हमारा कोई पेपर नहीं हुआ है। जो बच्चे बहुत दूर के रहने वाले हैं, कांगड़ा के हैं, चंबा के हैं, किन्नौर के हैं, आप सोचो आप जिनका घर तीन सौ तीन सौ किलोमीटर दूर है, उनके पास पढ़ाई के लिए पैसा पूरा नहीं होता है तो अपना खर्चा कैसा चलाएंगे? आप लोग खुद इस बात को बता सकते हैं। तो मैं सरकार से यही गुहार लगाना चाहूँगा कि जयराम सरकार थोड़ा जागरूक हो जाए और बच्चों के फ्यूचर के साथ ऐसा ना खेला जाए। बच्चों का जो है टाइम से पेपर करवा दे ताकि बच्चों का जो है आगे फ्यूचर बन सके। बच्चे जो है अगला की अगले जो करना चाहते हैं उसमें जो है जल्दी से जल्दी एडमिशन ले सके, नहीं तो इस कोरोना लॉकडाउन की वजह से बच्चों का ज़िंदगियाँ बर्बाद हो चुका है। अगर ये स्थिति रही तो कई बच्चों ने तो लॉकडाउन में सुसाइड करना शुरू कर दिया, आंकड़ों के अनुसार आप देखें तो। तो भाइयों मेरे हिमाचल प्रदेश में जितने भी भाई बहन हैं, अपना कॉलेज में है, आपका आईटीआई हो गया, स्कूल हो गया, अन्य जो इंस्टीट्यूट है उनमें जो सभी छात्र रहते हैं, वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और आगे से आगे शेयर करो ताकि हमारी हिमाचल प्रदेश की सरकार जागरूक हो, ताकि बच्चों के भविष्य के साथ ऐसा।